नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरिच दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्तोपून जानकारियों को लेकर करके जहाँ दोस्तों आज का हमारा टोपिक है मखाना खाने के फायदे मखाने देखने में तो गोल मटोल सुखे दिखाई देते हैं परेहकई और शध्य गुनों से भरपूर होते हैं हमारे स्वास्थे को तंदुरूस्त रखने में मदद करते हैं मखानों का प्रियोग हम भोजन में भी कर सकते हैं मखाने में प्रोटीन और कार्बोहाइडरेट भरपूर मातरा में पाये जाते हैं मखानों से तयार खीर बहुत ही स्वाधिश्ट होता है सबजी और भुजिया में भी मखाने डाले जाते हैं मखाने खाने से शरीर को कई रोगों से छुटकारा मिलता है मखाना हम खाते रहते हैं उपवास में अक्सर खीर के रूप में या फिर नमकीन भूने हुए नमकीन के रूप में हम खाते हैं मखाना कमल का बीज नहीं होता है इसकी एक अलग प्रजाती है यह भी तलाबों में ही पैदा होता है लेकिन इसके पोधे बहुत काटेदार होते हैं इतने कटीले कि उस जलाशे में कोई जानवर भी पानी पीने के लिए नहीं घोस्ता जिसमें मखाने के पोधे होते हैं इसकी खेती बिहार के मिथलांचल में होती है मखाना दो देवताओं का भोजन कहा गया है उपवास में इसका विशेश रूप से उपयोग होता है पूजा एवा महवन में भी यह काम आता है इसे औरगेनिक हरबल भी कहते हैं क्योंकि बिना किसी रासाइनिक खाद या किट नाशकों के उपयोग किया जा सकता है अधिकांशत ताकत के लिए दवाएं मखाने से बनाई जाती हैं केवल मखाना दवा के रूप में प्रियोग नहीं किया जा सकता है इसलिए इसे सहयोगी आयरुवेदिक और शधिवी का सकते हैं आप इसके औशधिय गुणों के चलते अमेरिकन हर्बल फूड प्रोडक्ट एसोसियेशन द्वारा इसे क्लास वन फूड का दर्जा दिया गया है यह जिन अतिसार ल्यूकोरिया शुक्रानों की कमी इत्यादी में उपयोगी है इसमें एंटियोगी होने से यह स्वसन तंत्र आप दायक है यह बलड प्रेशर एवं कमर तथा घुटनों के दर्द को नियंत्रित करता है इसके बीजों में प्रोटीन कार्बोहाइड्रेट वसा कैल्सियम एवं फासफुरस के अतिरिक्त कैरोटीन लोहा निकोटीन अमल एवं विटामीन बीवन भी पाया जाता है मखान में 9.7% आसानी से पचने वाला प्रोटीन, 76% कार्बोहाइड्रेट, 12.8% नमी, 0.1% वसा, 0.5% खनीज लवन, 0.9% फासफुरस, एवं प्रती 100 ग्राम, 1.4 मिले ग्राम लोहपदार्थ मोजूद होता है अब हम जानते हैं मखाना बनाने की विधिकों मखाने उथले पानी वाले तालाबों और सरवरों में पाये जाते हैं मखाने की खेती के लिए तापमान 20-15 टेग्री सेल्सियस तथा सपेक्षिक आदरता 50-90% होनी चाहिए मखाने की खेती के लिए तालाब चाहिए होता है जिसमें 2-5 फिर तक पानी रहे इसकी खेती में किसी भी प्रकार की खाद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है खेती के लिए बीजों को पानी की निचली सता पर 1-5 मीटर की दूरी पर डाला जाता है एक हेक्टेर तालाब में 80 किलो बीज बोय जाते हैं बुआई के महिने दिसंबर से जनवरी के बीच होते हैं बुआई के बाद पोधों का पानी में ही अंकुरन और विकास होता है इसकी पत्ती के डंठल एवं फलों तक पर छोटे छोटे काटे होते हैं इसके पत्ते बड़े और गोल होते हैं और हरी प्लेटों की तरह पानी पर तैरते रहते हैं अप्रेल के महिने में पोधों में फूल लगना शुरू हो जाता है फूल बाहर नीला और अंदर से जामुनी या लाल और कमल जैसा दिखाई देता है फूल पोधों पर कुछ दिन तक रहते हैं फूल के बाद काटेदार स्पंजी फल लगते हैं जिन में बीज होते हैं यह फल और बीज दोनों ही खाने योग्य होते हैं फल गोल अंडाकार नारंगी रंग के तरह होते हैं और इन में आठ से बीज तक की संख्या में कमल गटे से मिलते जुलते काले रंग के बीज लगते ह फलों का आकार मटर के दाने के बराबर तथा इनका बाहरी आवरन कठोर होता है जुन जुलाई के महिने में फल एक से दो दिन तक पानी की सतह पर तैरते हैं फिर ये पानी की सतह के नीचे डूब जाते हैं नीचे डूबे हुए इसके काटे गल जाते हैं और सितंबर अक्टूबर के महिने में ये वहां से इकठा कर लिये जाते हैं फलों में से बीजों को निकाल लिया जाता है धूप में इन बीजों को सुखाया जाता है सुखे बीजों को लोहे की कड़ाई में सेंका जाता है सेकने से बीजों के अंदर की नमी भाप में बदल जाती है और जब इन सीके हुए बीजों को कड़ी सता पर रख कर लकड़ी के होटोडों से पीटते हैं तो गर्म बीजों का कड़क खोल फट जाता है और बीज फट कर मखाना बन जाता है इन्हें रगड कर साप किया जाता है और पॉलिथिन में पैक कर दिया जाता है अब आईए हम जानते हैं इसके आयूर्वेदिक गुनों के बारे में ये पाचन में सुधार करता है मखाना एक एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण सभी आयूर्वर्वेदिक के लोगों द्वारा आसानी से पचाया जा सकता है बच्चों से लेकर बुढ़े लोग भी इसे आसानी से पचा लेते हैं इसका पाचन आसान है इसलिए इसे सुपाच्य कह सकते हैं आप इसके अलावा फूल मखाने में एस्ट्रीजन गुन भी होते हैं जिसे या दस्त से राहर्त देता है और भूख में सुधार करने के लिए मदद करता है एंटी एजिंग गुनों से ये भरपूर होता है मखाना उम्र के असर को भी बेअसर करता है यह नट्स एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होने के कारण उम्र लोग सिस्टम के रूप में कारे करता है और आपको बहुत लंबे समय तक जवाँ बनाता है मखाना प्रेमेचोर, वाइट हेयर, जुर्नियां और एजिंग के अन्य लखशनों के जोखिम को कम करने में मदद करता है डाइबिटेज रोग्यों के लिए ये फायदे मन्द होता है डाइबिटेज जयापचय विकार है जो उच्चरक्त शरकरा के स्तर के साथ होता है इससे इंसुलीन हर्मोन का स्तराव करने वाले अन्य आश्य के कारे में बाधाउद पन होती है लेकिन मखाने मीठा और खटा बीज होता है और इसके बीज में स्टार्च और प्रोटीन होने के कारण ये डाइबिटेज के लिए बहुत अच्छा होता है किड़नी को ये मजबूत बनाए रखता है मखाने का सेवन किड़नी और दिल की सेहत के लिए फायदे मंद है फूल मखाने में मीठा बहुत कम होने के कारण ये स्प्लीन को डिटोक्सिफाई करने किड़नी को मजबूत बनाने और बलड का पोशन करने में मदद करता है साथ ही मखानों का नियमित सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर सिहत मन्द रहता है दर्द से छुटकारा दिलाए मखाना केल्शियम से भरपूर होता है इसलिए जोडों के दर्द विशेश कर अर्थराइटिस के मरीजों के लिए इसका सेवन काफी फायदे मंद होता है साथ ही इसके सेवन से शरीर के किसी भी अंग में हो रहे दर्द जैसे कि कमर दर्द और घुटने में हो रहे दर्द से आसानी से रहत मिलता है निंद ना आने की समस्या से भी ये छुटकारा दिलाता है मखाने के सेवन से तनाव कम होता है और निंद अच्छी आती है रात में सोते समय दूद के साथ मखाने का सेवन करने से निंद ना आने की समस्या दूर हो जाती है कमजोरी को भी ये दूर करता है मखाने का नियमित सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है और हमारा शरीर सेहत मंद रहता है मखाने में मौजूद प्रोटीन के कारण यह मसल्स बनाने और फिट रखने में भी मददकार होता है मखाना शरीर के अंग सुन होने से बचाता है तथा घुटनों और कमर में दर्द पैदा होने से रोकता है प्रेगनेंट महिलाओं और प्रेगनेंसी के बाद कमजोरी में हसूस करने वाली महिलाओं को मखाने का सेवन करना चाहिए मखाना का सेवन करने से शरीर के किसी भी अंग में हो रही दर्द से रहत मिलता है मखाना का सेवन करने से शरीर में हो रही जलन से भी आपको शांती मिल जाती है रहात मिल जाती है मखाना को दूद में मिलाकर खाने से दाह यानि की जलन में आराम मिलता है छेमा खानों के सेवन से दुरबलता मिटती है तथा शरीर पुष्ट होता है विर्य की कमी मरदाना कमजोरी शुक्र मेह में इसे हलवे के साथ खाना चाहिए आटे घी चीनी के हलवे मखाने में डाल कर खाने से गरभाशे की कमजोरी और प्रदर की समस्या दूर होती है तो देखा दोस्तों आप सभी ने हम आज आप सभी के लिए लेकर के आए थे मखाने से जुड़ी हुई जानकारियों को अगर आप मखाने का सिवन करते हैं तो इन सारी बीमारियों से आप छुटकारा पा सकते हैं ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगली कड़ी में हम आप सभी से जुणेंगे कुछ एक और बेहद ही महतोपून जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धनिवाद नमस्कार दोस्तों